जै हिन दोस्त वाज हम आपके लिए GKK टॉप 40 मोस्ट इंपर्टन ट्रेंडिंग क्वेश्चन लेकर आये हैं दोस्तो इस वीडियो में हमने सब इस सेलेक्टेट क्वेश्चन ही डाले हैं जो आपके एक्जाम में बार बार पूछे जाते हैं दोस्तो इस सबी क्वेश्चन आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है इसलिए आप इस सुडियो को अंत अकर बहुत ही ध्यान से दिखेगा ताकि आपको यहीं पर सबी क्वेश्चन याद हो जाएं तो चलिए अब इस सुडियो को स्टाट करते हैं क्वेश्चन नमबर वन निकर दिस्ती दोस वाले वेक्टिक चस्मे में क्या लगा होता है तो दोस्तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि जिसे पास का दिखाई नहीं देता है उसके चस्मे में क्या लगा होता है Q2. समान नागरिक सहीता यानिक इनुफर्म सिविल कोड लागू करने वाला एक मात राजे कौन है? तो दोस्तो इनुफर्म सिविल कोड लागू करने वाला एक मात राजे गोवा है क्वेचा नम्बर थिरी भारतीय राज की पहली महिला मुखे मंतरी यानि की चेफ मिनिस्टर सुचेता क्रिपलानी किस राज से थी तो दोस्तो भारत की पहली महिला मुखे मंतरी उतर परदेश से थी और दोस्तो उत्र परदेश के वर्टमान राजपाल अनन्दी बेन पटेल हैं और इसके वर्टमान मुखमंतर योगी आधितिनात हैं और इसकी राजधानी लखनव है Question No.4 भारत में पहली बार राष्टिया पात यानी की नेशनल इमर्जन्सी कब घोशित किया गया तो दोस्तो भारत में पहली बार राष्टिया पात 262 को भारत चाईना यूद के समय घोशित किया गया था और दोस्तो भारत में अब तक तीन बारे आपात काले राष्टी आपात घोशित किया गया है जिसमें पहला 1962 में हुआ था दूसरा तीन दिसंबर अनुशवेखतर को और तीसरा 25 जुन अनुशवेखतर को आप तीनों को अच्छे से याद रेखे गया कि क्विन सेग्या में ब पेश्चा नंबर फाइफ है भारत का राष्टी गीतवंदे मात्रम को पहली बार कभ गाया गया तो दोस्तो भारत के राष्टी गीतवंदे मात्रम को पहली बारे admir बार 219b में गाया था Q.6 भारत के राष्टे गान यानी की जन गण मना को पहली बार कब गाया गया तो दोस्तो भारत के राष्टे गान जन गण मना को पहली बारे उनई सवेगारा में कॉंग्रेस के कुलकात्ता अधिवेशन में गाया गया और दोस्तो राष्ट्य गान यानि की जण मना के रचाईता रवीन ना टाइगोर हैं Question number 7 भारत सक्सवन पर अधारी ते राष्ट्य पंचांग यानि की नेशनल केलेंडर को कब अपनाया गया? तो दोस्तो भारत सक्सवन पर अधारी ते राष्ट्य पंचांग को 22 मार्च 1997 इसवी को अपनाया गया? Question number 8 शिंदू सबेता की खोजे किस ने की थी? तो दोस्तो शिंदू सबेता की खोजे दया रामसाहनी ने की थी? यानि किसका सही अंसर होगा option number 2 Question number 9 फाहियान जो की एक विदेशी नागरीक था जो चीन से भारत में आया था वो हचंद गुप्त दीवतिये के शासनकाल में भारत आया था Question number 10 जनागड़मान को भारत के राष्टिगान के रूप में कब स्रिविक्रिती मिली? तो दोस्तो जनागड़मान को भारत के नेशनल एंथम के रूप में 24 जनवर यूनईशी नफचास को स्रिविक्रिती मिली? यानि किसका सही अंसर होगा option number B दोस्तो आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में हमने जितने भी question डाले हैं आपके एक्जाम के लिए कितना important है इसलिए आप इस वीडियो कौन तक देखेगा और अगर आपको किसी भी question में कोई भी doubt ओट हमें comment box में जरूर पुछेगा ताकि इसके अगले पार्ट में हम उन सभी doubt को cover करें Question number 11 राष्ट दोवाजयानी के national flag को सविधान सभाद्वारा कब अपनाया गया तो दोस्तो राष्ट दोवाजयानी की तिरंगा को सविधान सभाद्वारा 22 जुलाई उनस और 47 को अपनाया गया और दोस्तो अक्सर एक्जाम में पूछा जाता है कि तिरंगा का डिजाइन किस ने तयार किया है तो दोस्त आप इसे भी याद देखेगा कि तिरंगा के डिजाइन इंगे लिवेंग के या ने तयार किया है दोस्तो आप इन दोनों पॉइंट को अच्छे से याद दिखेगा कि किन्स एक्जाम में अक्सर क्वेशन पूछे जाते हैं चलिए बगले क्वेशन को देखते हैं क्वेशन नमर टू एलवे एवरेस्ट पचरने वाली प्रथम महिला किस देश की थी? तो दोस्तो माउंट एवरेस्ट पचरने वाली प्रथम महिला जापान की थी? और दोस्तो माउंट एवरेस्ट पचरने वाली प्रथम महिला का नामे जुंको ताबेई था? क्वेशन नमर ठर्टिन भारत में बारूत का सर प्रथम उपयोगे किसे ने किया था? तो दोस्तो भारत में बारूत का पहली बारूप योग बावर ने किया था कुवेचा नमबर फोर्टिन भारतिय सविधान के प्रस्तावने यानि के प्रियेम्बल ओफे इंडियन कंस्ट्रिप्शन में भारत सब का पुर्योग कितने बार हुआ है तो दोस्तो भारतिय सविधान के प्रस्तावना में भारत सब का पुर्योगे दो बार हुआ है क्वेचा नमबर 15 भारत की यात्रा पराने वाले प्रतम ब्रिटिस समराथे कौन था? तो दोस्तो भारत की योत्रापराने वाला प्रथम ब्रितिस समराथ जोर्ज पंचम था Question No.16 भारत में पहली बार डाक टीकटे किसवड़ से जारी किया गया? तो दोस्तो भारत में पहली बार डाक टीकटे 152 इस भी में जारी किया गया था Question No.17 राजसभा का पदेन सभापती कौन होता है तो दोस्तो राजसभा के पदेन सभापती भारत के उपराश्टपती होते हैं और दोस्तो आप हमें कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए कि भारत के वर्तमान उपराश्टपती यानि के वाइस प्रेशिडेंट कौन है क्वेचा नमबर 18 एस वर्या राय ने मिस वर्ल्ड का खिताबे कब जीता था तो दोस्तो एस वर्या राय ने मिस वर्ल्ड का खिताबे उन्हों सो चवरानवे इस भी में जीता था यानि किसका सही अंसर होगा उप्शन नमबर C क्वेचा नमार 19 देश में सबसे पहले सूर्य उदय किस राज्य में होता है तो दोस्तो देश में सबसे पहले सूर्य उदय और नाचल परदेश में होता है और दोस्तो आप यहां मैं पर देख सकते हैं कि और नाचल परदेश भारत का सबसे पुरिवी राज है और सूरज भी पुर्व से ही निकलता है इसलिए और नाचल पर्देश में देश में सबसे फ़ले सुर्य उदार नाचल पर्देश में होता है और दोस्तो भारत का सबसे पच्मी राज्य गुजरात है आप दोनों को अच्छे सिया दखेगा Question No.20 दिली चलो का नारा किस ने दिया था तो दोस्तो दिली चलो का नारा सुबा चंद बौस ने दिया था यानि किसका सही अंसर होगा उप्चान No.D विटामिन्स के खोजे किसे ने की थी? तो दोस्तो विटामिन्स के खोजे फ़ंक नामक विज्यानिक ने की थी यानि किसका सही अंसर्व गाउप्शन नमबर डी भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमनकारी कौन था? तो दोस्तो भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमनकारी मोहम्मद बिन कासीन था और इसने दोस्तो 712 स्वी में भारत पर अपना पहला आक्रमन किया था कुवेश्चान नमबर 23 भोपाल गय से तरासेदी किस वर्ष हुआ तो दोस्तो भोपाल जो कि मद्य परदेश की राजधानी है वहाँ पर एक बार मिठाइल साइनोईट के साथ वाठर का रियक्शन हो गया था जो कि बहुत ही जहरिला था जिसे वहाँ पर करीब सरकारी आकड लोगों के मिठी हो गई थी और दोस्तो ये हादसा तीन दिसंबर उनई सो चौराची इस भी को हुआ था आप इन सभी प्वाइंट को याद रखे गया कि इनसे जुड़ एक जाम में बहुत बार क्वेश्चन पुछे गए हैं क्वेश्चा नमर ट्वेंटिफोर किस परदेश में पूरे सालवर्षा होती है तो दोस्तो विशुवतिय परदेश में पूरे सालवर्षा होती है यानि कि जो जगा एक्वेटर के पास मोजुदे बहां पर पूरे सालवर्षा होती है Question number 25 भारत में विधुत रेलगाड यानिक इलेक्ट्रिक ट्रेन का संचाल ने किस वर्ष में आरंब हुआ था? तो दोस्तो भारत में इलेक्ट्रिक ट्रेन का संचाल ने 1925 इस भी में आरंब हुआ Question number 26 मानो सरीर में भोजन के पाचन के संदर्व में लाइपेज का सवराओ अमाश यानिक स्टोमेश से होता है Question number 27 इलेक्ट्रिक हीटल कोईल के निर्मान में किस पदात का उप्योग किया जाता है तो दोस्तो जो इलेक्टिक हीटर होता है उसके कोईल के निनमाण में नाइक्रोम के वैर का उपयोग ही आ जाता है Question number 28 विटामिन निमन में से किस में सहायता नहीं करता है तो दोस्तो क्वेशन है कि विटामीन इन में से यानि कि चारो अप्षनों में से किस काम में सहायता नहीं करता है तो दोस्तो आपको पता होगा कि विटामीन पाचन के जिए में सहायता नहीं करता है Question No. 29 Dynamo का सिधान्ध किस नियम पर अधारित है? Question No. 30 Qοιπόν No. 30 विश्वी की सबसे गहरी जील कौन सी है, तो दोस्तों विश्वी की सबसे गहरी जील, रूस में इस्तित्वेकाल जील है, यानि किसका सही अंसर होगा अप्शन नमर बी? Question number 32, सीमा सुरक्षाबल यानि कि BSF बॉर्डर सिकोर्टी फोर्स के अस्थापना किस वर से हुई? तो दोस्तों, BSF का स्थापना 1965 में हुआ था, और इसका एक्जेक्ट डेट है 1 दिसमबर 1965 है. Question number 33, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अल्म की आवसकता होती है? तो दोस्तों, प्रोटीन का रिर्मान करने के लिए कुले 20 अमीनो अल्म की आवसकता होती है, यानि किसका सही अंसर होगा, option number D. Question number 34, भारत में यूद की घोशना करने का अधिकार किसे है? तो दोस्तों, अगर किसी के साथ भारत का यूद हुआ तो किसी भी देश के साथ है, तो इस यूद की घोशना भारत के राष्टपदी करेंगे, और दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताईए कि भारत के वर्तमाने राष्टपदी कौन है? क्वेचा नमबर 35 है, अमेरिकी संसत को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों, अमेरिकी संसत को कॉंग्रेस कहा जाता है, यानि किसका साही अंसर होगा ओप्सन नमबर 2? Question number 36 च्छेतरफल की द्रिष्टी से 20 वे का सबसे छोटा देशे कौन सा है तो दोस्तो एरिया की द्रिष्टी से 20 वे का सबसे छोटा देशे Vatican City है Question number 37 RBI यानि की Reserve Bank of India का मुख्या ले यानि के Headquarter और है तो दोस्तो RBI का मुख्या लए मुंबई में इस्थित है यानि को अप्शन नमब सी Question number 38 पानिपत का सेकेंड वार यानि की दिवितिय यूधे कब लड़ा गया था तो दोस्तो पानिपत का दिवितिय यूधे 1556 इस्वी में हुआ था और दोस्तो पानिपत का प्रथम यूधे 2556 इस्वी में हुआ और पानिपत का तीसरा यूधे 14 जनवर 1761 इस्वी में हुआ आप तीनों को याद रखेगा क्योंकि इनसे एक्जाम में अक्सर क्वेचन पूछे जाते हैं Question number 39 प्रती वर्षे राष्टे मत्यदान दिवास यानि की नेशनल वोटिंग डे कब मनाया जाता है तो दोस्तो हर साल राष्टे मत्यदान दिवासे 25 जनवरी को मनाया जाता है Question number 40 उचित अमन्याले यानि की सुप्रीम कोटे अपने दिये हुए फैसले पर पूर्णे विचारे की इस अनुछेद दोबारा करता है तो दोस्तो इसका सही अंसर होगा Option number B अनुछेद 137 के दोबारा